The Watcher Presents Hollywood Movie Knock Knock मूवी की सुरुआत होती है और हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम इवान रहता है जो की एक आर्किटेक्ट रहता है और अपनी वाइफ करीन और अपने दो बच्चों के साथ बाकी आम लोगों की तरह अपनी लाइफ जी रहा होता है इसी बीचे एक दिन Father's Day के दिन करीन पूरे परिवार के लिए बीच्री किनार एक holiday प्लान करती है पर अचानक इवान के पास एक बहुत important project के साथ उसके injured soldier therapy का भी appointment आ जाता है जिस वज़े से इवान को मजबूरन अकेले घर पर अपने कुट्टे के साथ रुकना पड़ता है जिसके बाद इवान रात को जब काम कर रहा होता है तब उसके घर में दो लड़किया नौक करती है जिनका नाम बैल और जेनेसिस रहता है और वो इवान से कहती है कि वो एक party में जा रही थी पर उनका phone और phone के वज़े से वो रास्ता भटक गई तो उन्हें उसकी मदद चाहिए ताकि वो उसके laptop से साही address टून पाए उन दोनों लड़कियों की बात सुनकर और बारीस की वज़े से उनकी हालत देखकर इवान उन्हें अपने घर के अंदर आने देता है और इसी के साथ वो उन्हें ठंड से बसने के लिए कुछ कपड़े और address ढूनने के लिए अपना iPad देता है और साथ ही एक cap बुक कर देता है उनके जाने के लिए इवान की इस मदद के लिए दोनों लड़किया उसे thank you कहती है और cap के आने तक वो इवान से बाते करती है पर इसी बीच इवान को उनकी हरकते थोड़ी अजीब लगती है क्योंकि वो जब से उससे घर के अंदर आई थी वो बीना उससे पूछे पूरे घर में कहीं भी चली जा रही थी जिसके बाद इवान उन्हें एक जगह पर बैठा कर उनसे उनके काम के बारें पूछता है तो वो दोनों इवान को बताती है कि वो air hostess है और उस जगह पर कुछ वक्त के लिए आई है दोनों लड़कियों की बात सुनकर इवान को थोड़ा relief होता है कि वो ऐसी वैसी लड़किया नहीं है पर जब वो उन लड़कियों से और बाते करने लगता है तो दोनों इवान के साथ दीरे दीरे flood करने लगती है जिससे इवान uncomfortable होने लगता है और उनसे दूर रहने की कोसिस करता है पर उनमें से एक जिसका नाम bell रहता है वो इवान के पीछे पड़ जाती है जिस वज़े से इवान खुद पर से अपना control खोने लगता है पर तभी कैब वहाँ आ जाती है जिससे इवान को तुरत realize होता है कि वो कितनी बड़ी गलती करने जा रहा था जिसके बाद इवान उन दोनों के कपडों को सुखा कर लाता है उन्हें देने के लिए पर वो देखता है कि वो दोनों लड़कियां अपने जगा से गायब है जिसके बाद जब इवान उन्हें ढूनता है तो वो दोनों उसे उसके बातरूम मिलती है और इवान के उनके पास पहुँचते हैं वो उसे seduce करना सुरू कर देती है पर इवान खुद पर control करके उन्हें रोकने की बहुत कोशिस करता है और उन्हें समझाता है कि वो जैसा सोच रही है वो वैसा नहीं है वो एक साधी सुधा इंसान है और अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है पर वो लड़किया इवान की बातों को पूरी तरह से इग्नोर कर देती है और उसे इतना seduce करती है कि आखिर में उसका control खुद पर से हटी जाता है और तीनों एक दूसरे साथ intimate हो जाते है और उसे इस बात का अंदाजा भी नहीं रहता है कि उसने ये करके कितनी बड़ी गल्ती किये और ये बात उसे तब realize होती है जब सुबह उसकी आँख खुलती है और उन्हें अपने घर से उसी वक्त निकल जाने को कहता है पर इस बार भी वो दोनों इवान को पूरी तरह से ignore कर देती है और पूरे घर में तमासा करती रहती है जिसके बाद आखिर में इवान गुस्से में आकर पुलिस को फोन करने का decide करता है पर तभी वो दोनों उसे रोक देती है और उनमें से एक जिसका नाम जेनेसिस रहता है वो इवान को ये कहकर डराती है कि अगर उसने पुलिस को बुलाया तो वो खुद फस जाएगा क्योंकि वो दोनों अंडर एज है जिस वज़े से उस पर उनका रेप करने का इंजाम लग जाएगा जेनेसिस की बाद सुनकर इवान जैसे ही घवराने लगता है तो जेनेसिस हसने लगती है और उससे कहती है कि वो कितना बेवकूफ है वो दोनों अंडर एज नहीं है वो बस उसके मजे ले रही थी इन दोनों से तंगा कर इवान इनका उसे परिसान करने का मकसद पूछता है और इनसे अपना फीचर छुडाने के लिए दोनों को पैसे उफर करता है पर दोनों लड़किया पैसे लेने से मना कर देती है और इवान से कहती है कि वो कोई प्रोस्टिटूट नहीं है कि वो अपने वीवी के घर पर ना होने का गलत फाइदा उठा रहा है और उसे दोका दे रहा है जिसके बाद वीवीन इवान से गुस्ता होकर वहां से चली जाती है और अपनी बेजती से इवान के अंदर का सारा पेसेंस खतम हो जाता है जिसके बाद वो उन दोनों लड़कियों से कहता है कि अब उसे कोई फरक नहीं पड़ता कि आगे क्या होगा वो अब पुलिस को बुला कर रही रहेगा इवान को सीरियस देखकर दोनों लड़किया सांत हो जाती है और इवान से कहती है कि वो उसके घर से जा रही है उसे पुलिस बनाने की कोई जरूरत नहीं है पर उन्हें उसकी एक आगरी मदद चाहिए होगी और वो ये कि उसे उन्हें छोड़ना होगा उन दोनों लड़कियों से पीचे छोड़ाने के लिए इवान उनकी सर्थ को मान लेता है और उनके बताय हुए जगह पर जाकर उन्हें छोड़ाता है और वापस आकर पूरे घर को पूरी तरह से साफ करता है पर उसी रात को जब वो रिलेक्स होकर अपना काम करने बैटता है तो उसे कुछ तूटने की आवाज आती है जिसके बाद जब वो जाकर चेक करता है तो देखता है कि उसकी फैमली फोटो जमीन पर गिर कर तूट गई है और वो जैसे ही उस फोटो उठाता है तब ही जैनेसिस पीछे से आकर इवान के सीर पर मारती है जिससे इवान बेहुस हो जाता है जिसके बाद जब उसकी आखे कुलती है तो वो खुद को बेट से बना पाता है और जेनेसिस को देखता है कि वो करीन के सारे मेकप किट को बरबाद करके खुद का अजीब तरीके से मेकप कर रही है जिसके बाद इवान जेनेसिस से रुकने को कहता है पर जेनेसिस इवान को ऐसे इगनोर करती है जैसे वो वहाँ है ही नहीं और इसके थोड़े ही देर में बैल इवान को और परिसान करने के लिए उसकी बेटी के कपड़े पहन कर आ जाती है और इवान से रोल प्ले करने को कहती है पर इवान जब उसे ऐसा करने से मना कर देता है तो जैनेसिस उसके पास आती है और इसे धमकी देती है कि अगर वो उन रूम से बाहर जाती है इवान खुद को खोल लेता है और बैल को मार कर बेहोस कर देता है और फिर जैनेसिस को मार दे जाता है पर जैनेसिस इवान की कमजोरी जानती थी कि उसका सोल्डर इंजर्ड है जिसका फायदा उठाकर जैनेसिस इवान के सोल्डर पर अटैक करती है औ इनका जबाब अगर वो नहीं देगा या गलत देगा तो वो उसे टॉर्चर करेंगी। और सवालों का जबाब जो भी रहेगा वो उसके साथ रियल में पर्फॉर्म किया जाएगा। जैसे अगर उसके सवालों का जबाब मौत रहेगा तो इवान को मरना पड़ेगा। इवान के घर पर लुईस आ जाता है जो कि करीन का असिस्टेंट रहता है इवान के घर से करीन के बनाए अस्टेचू को ले जाने जिसके बाद दोनों मिलकर इवान को एक जगा पर छिपा देती हैं और खुद लुईस से जाकर मिलती हैं और इसे कहती हैं कि वो इवान की भांजी है और इवान फिलाल घर पर नहीं है वो कहीं बाहर गया हुआ है उन दोनों लड़कियों की बात सुनकर लुईस को उन पर यकिन हो जाता है पर जब वो अस्टेचूस को लेने गुषता है तो उन अस्टेचूस को बरबात देखकर वो समझ जाता है कि कुछ गरवड़ है पर इसी बीच दोनों लड़कियों को पता चल जाता है कि लुईस को अस्थमे की प्रॉलम है जब लुईस घबराकर अपना पंप यूज करता है जिसके बाद जब लुईस इवान को घर में ढूडने जाता है तो दोनों करीन की सारी अस्टेचूस को तोडने लगती है जिसे देखकर लुईस जैसे ही उन्हें रोकने आता है तो वो उसका पंप उससे छीन लेती है जिसके बाद लुईस का घबराट की वज़े से बैलनस भीगर जाता है और वो एक अस्टेचू पर सीर के बल गिर जाता है और उसकी उसी वक्त मौत हो जाती है लुईस के मरते ही दोनों लड़कियां उसे किसी अस्टेचू की तिरह पैक करकर इवान के गार्डन में ही दफना देती है और इवान की फोन से लूईस को ये message करती है कि उससे पता चल चुका है कि उसके और करिन के भी चकर चल रहा था तो अब वो अगर उसके सामने आएगा तो उसके लिए अच्छा नहीं होगा और वो ऐसा message उसलिए करती है थाकि सभी को ऐसा लगए कि लुईस के गायब होने के पीछे इवान का हाथ है और इसके बाद वो इवान को अपने गेम में वापस ले आती है और उसे कहती है कि अब उसे भी मरना होगा क्योंकि उन्होंने डिसाइट किया है कि उसके सजा यही है पर इससे पहले वो एक दूसरा गेम खिलना चाहती है जिसमें उसे उनसे चिपना होगा और अगर वो उसे सुबह होने तक नई डून पाए तो वो दोनों उसे छोड़ कर चली जाएंगी और ये कहकर वो इवान को खोल देती है जिसके बाद इवान वहां से भाग कर एक जगह पर चरशिपажеता है पर जब उसे रिलाइज होता है कि वो जादा देर तक घर में नहीं चरशिपा रह सकता है तो वो बार भागता है पर जक्मी होने के कारण वो भागते वक्त एक चीज से टकरा कर गिर जाता है जिसके बाद दोनों लड़कियां उसे वापस पकड़ लेती है और उसकी आँखों के सामने एक कबर खोद कर उसे गर्दन तक दफना देती है पर जब इवान को लगता है कि वो उसे मारने वाली है तब ही दोनों रुख जाती है और हसने लगती है और इवान से कहती है कि वो सही में बहुत भोला है, वो उसे कभी नहीं मारने वाली थी, दरसल ये सब कुछ उनके गेम का एक हिस्सा था, और वो पहला इंसान नहीं है जिसने ये सब भुकता है, वो लोग बहुत वक्त से ऐसे लोगों के घर जाकर ये गेम खेलती आ रही है, पर आखिर में वो भी बाकी मर्दों की तरह ही निकला, इवान से ये सब कहकर वो दोनों लड़किया उसे उसी हालत में छोड़कर वहां से चली जाती है, पर जाने से पहले वो रिकॉर्ड किया हो वीडियो नेट पर अपलोड कर देती है, और उसके पूरे घर को तबाह करक उसके कुत्ते को अपने साथ लेकर चली जाती है, जिसके बाद जब करीन बच्चों के साथ वापस घर लोटती है, तो पूरे घर की किसी कबार खाने की तरह हालत देखकर पूरी तरह से सौक में रहती है, पर कहानी यही खतम नहीं होती, लाश्ट में इवान ठीक होकर उन दोनों लड़कियों से बदा लेने जाता है, जब वो दोनों अपने नए सिकार को टॉर्चर कर रही होती है, और वहाँ पहुचकर इवान उनके दरवाजे को नौक करता है, और दोनों लड़कियां अंदर से घबरा कर पूछती है, और मुवी यहां खत्म हो जाती है, तो वैजार बस इस वीडो में इतना ही वीडो कैसे लगी, कमेंट करके जरूर बताना, और इस तरह की और मुवी के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लो, तो मिलते हैं नेक्ट वीडो में, तब तक की लिए बाए, और हाँ जाते जाते इस वीडो को लेक जिरूर करते जाना